Hello and namaste to everyone, welcome back my soul family. आशा करती हूँ आप सभी अपने घर में अच्छे होंगे और अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड कर रहे होंगे। आपके लिए लेके आई हूँ मैं एक बहुत ही ज़्यादा स्पेशल और अमेजिंग रीडिंग, जिसमें हम देखेंगे कि आपके पार्टनर की करंट फीलिंग्स अभी क्या है। साथ ही साथ हम ये जानेंगे कि आपके पार्टनर सपने में आपके बारे में क्या सोचते हैं। ऐसी बातें जो आपको रियलिटी में नहीं कह पाते, लेकिन सपने में वो आपको कह देते हैं ख्वाबों ख्वाबों में। तो आइए शुरू करते हैं। जब तक मैं कार्ड शफल करूं, हमेशा की तरह आपको अपने पार्टनर का नाम लेना है और उनके बारे में सोचते हुए कार्ड्स पे कंसंट्रेट करिए। आइए शुरू करते हैं। Thank you, thank you so much. पहला कार्ड है हमारे पास page of swords. Thank you. दूसरा है हमारे पास four of cups. Then we have ace of pentacles. हमारे पास है नाइट ऑफ सोर्ड्स। चलिए तो देखते हैं। हमारे पास आया है पेज ऑफ सोर्ड्स। डेफिनेटली अगर आप दोनों नो कॉन्टैक्ट सीन में हैं तो वो बिल्कुल सोच रहे हैं कि आपको कॉन्टैक्ट करें। आप में से कई लोगों ने मुझे कमेंट सेक्शन में अपने एक्सपीरियंस बताए, शेयर किया कि अपनी सक्सेस स्टोरीज़ की कैसे आपने बिलीव किया, अपने ऊपर भरोसा रखा तो आपके पार्टनर का मैसेजेस आपके पास आए। फाइनली काफ़ी सारे रीयूनियन वाले मैसेजेस मैंने पढ़े और मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई आप सभी के लिए। ऐसे ही मेरे साथ अपने एक्सपीरियंसेस को शेयर करते रहिए। तो मैं आपको ये कहना चाहूँगी, जिनके लिए जिनका अभी तक कांटेक्ट नहीं हुआ है, आपके पार्टनर के मन में हमेशा चलता है कि आपको कांटेक्ट करें। हिम्मत जुटाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो रहा है उनके लिए, क्योंकि ये इतनी आसान बात नहीं है। देखिए, अगर आपकी और उनकी जो लड़ाई हुई और जो सेपरेशन हुआ, उनके लिए कोई मेजर इशू नहीं होता तो वो इजीली जा सकते हैं, इजीली आ सकते हैं। लेकिन उनकी लाइफ का एक बहुत गहरा कनेक्शन है आपसे, जिसको वो बहुत महत्व देते हैं। इस वजह से वो टाइम लगा रहे हैं, वो चीज़ों पे वर्क करना चाहते हैं और इसी वजह से उनको इतना ज़्यादा समय लग रहा है तैयारी करने में। यहाँ पे मैं देखूंगी एस ऑफ पेंटिकल्स।
आपके पार्टनर जो हैं फाइनली बहुत ज़्यादा अब इंडिपेंडेंट हो गए हैं, अब वो किसी पे भी डिपेंड नहीं करते हैं। इनफैक्ट मैं ये भी कहूँगी, एस ऑफ पेंटिकल्स का आना मतलब कि जो भी आपकी लाइफ में अगर फाइनेंशियल कोई भी प्रॉब्लम आई आपके पार्टनर की वजह से, या फिर कुछ भी ऐसी दिक्कत आई रिलेटेड टू मनी, वो भी आपकी लाइफ में फाइनली अब सॉल्व होने वाली है या हो गई है। आप में से कई लोग नोटिस कर रहे होंगे कि आपके मनी और फाइनेंसेस जो है धीरे-धीरे इम्प्रूव कर रहे हैं। क्यों ऐसा है ना? अगर है तो कमेंट सेक्शन में बताइए। नाइट ऑफ सोर्ड्स, देखिए आपके पार्टनर कुछ ऐसा प्लान कर रहे हैं जो आपने बिल्कुल भी नहीं सोचा होगा। मुझे ऐसा लगता है आपके पार्टनर जो है आपके लिए एक सरप्राइज़ प्लान कर रहे हैं। नाइट ऑफ सोर्ड्स मतलब कि अचानक से अपीयर हो जाएंगे आपके सामने, या फिर कुछ ऐसा कर देंगे जो आपने जिसकी कल्पना भी नहीं की होगी। बिल्कुल ये बात तो तय है, अचानक से मिलने आ जाएंगे कॉल पे या फिर मैसेजेस के थ्रू कुछ ऐसा लिखेंगे जो आपने उम्मीद नहीं की थी। इनफैक्ट अगर आप में से कई लोग मूव ऑन कर चुके हैं, that is a very good thing. I congratulate you, I send you hug and kisses कि आपने फाइनली मूव ऑन कर लिया है, अपने आप को और अपनी वैल्यू को समझा। लेकिन हो सकता है कि ये जो पास्ट पर्सन है ये फिर से आपकी लाइफ में दस्तक दें। एक्सेप्ट करना ना करना ये एक डिफरेंट बात है, ये डिफरेंट रीडिंग होगी, लेकिन आपको अप्रोच करने की तो वो डायरेक्टली सोच रहे हैं। बिल्कुल ये देखिए यहाँ पे हमारे पास है सिक्स ऑफ कप्स। इतनी ज़्यादा इमोशनल एनर्जी, फॉरगिविंग और बहुत ही ज़्यादा इंटेंस एनर्जी। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि एक जना दूसरे जने को कुछ ऑफ़र कर रहा है। आपके जो पार्टनर है वो आपको कुछ एक ऑफ़र करने की सोच रहे हैं। और हाँ, यहाँ पे मैं कंफर्मेशन दे दूँ, ये कोई न्यू पर्सन नहीं है फॉर श्योर, ये कोई पुराने आपके पास्ट पर्सन ही हैं जो आपको या तो छोड़ के चले गए हैं या फिर आपकी लाइफ में अभी नहीं है, टेम्परेरली आपको मैसेज का रिप्लाई नहीं करते या फिर ब्लॉक किया गया हो, ऐसा भी हो सकता है। लेकिन जो ये प्रपोज़ल लेके आ रहे हैं, जो ऑफ़र लेके आ रहे हैं, वो बहुत ही ज़्यादा नर्चरिंग है, बहुत फुलफिलिंग है और उनका जो ऑफ़र है इतना मैं बता सकती हूँ कि वो जेन्युइन होगा, इतना आप भरोसा रख सकते हैं। बिल्कुल ये कंफर्मेशन है, ठीक है। आपके लिए कुछ और कार्ड्स मैं पुल करके आपको थोड़ी सी क्लैरिटी देती हूँ। Thank you, thank you so much, thank you, thanks a lot. Okay, हमारे पास है ये वाला कार्ड, नाइन्थ कार्ड।
Okay, हमारे पास है ये वाला कार्ड थ्री, नंबर थर्ड, और हमारे पास है ये वाला कार्ड। ओके, आशा करते हैं कि आपको दिख रहा होगा। देखिए, अगर आप ध्यान से इस रीडिंग में देखें तो आपके पार्टनर जो हैं बात तो करना चाहते ही हैं, लेकिन ड्रीम्स के थ्रू रोमांटिकली आपसे वो कनेक्ट करना चाहते हैं। ऐसी चीज़ें जो आपको सामने तो नहीं बता पाते, बट ये सारी फैंटेसीज़ उनके मन में चलती है। देखिए, यहाँ पे देख रहे होंगे, ये जो एक यहाँ पे फीमेल है वो आपको सेम पोजीशन में दिख रही होगी। आपके पार्टनर जो है उनको ना आपको कुछ इस तरीके से देखना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। वो सपने में ड्रीम्स के थ्रू कनेक्ट करना चाहते हैं, या फिर ऐसा हुआ हो कि आप दोनों का कोई, आपने कोई कोजी टाइम स्पेंड किया हो जहाँ पे आपने इस पोजीशन में पर्टिकुलरली समय बिताया हो। उनको आपको डोमिनेट करना बहुत अच्छा लगता है, स्पेशली अगर बात आए फिज़िकली। यहाँ पे मैं क्लियरली देख रही हूँ। इनफैक्ट ये ये भी सोचते हैं कि यार काश हम दोनों की बात शुरू हो जाए। एक देखिए तरीका होता है प्यार जताने का, कुछ लोग वर्बली करते हैं, कुछ लोग फिज़िकली करते हैं। तो वो आज तक ना ऐसे भूल नहीं पाते कि कैसे आपका जो स्पर्श उन्हें एक अलग सी फीलिंग देता था। आपका एक स्पर्श उनके दिमाग में, उनकी जान में, उनकी सोल में एक स्पार्क दे देता था। आपके वो घने घने बाल, आपकी वो पूरी बॉडी जो परफेक्ट नहीं है या हो भी सकती है, लेकिन उनके लिए आप बिल्कुल परफेक्ट थे। ये चीज़ मैं बिल्कुल क्लैरिटी बता दूँ। वो ये चाहते हैं कि आपके साथ कोजी टाइम स्पेंड करें, अगर कहने से नहीं तो ऐसे इस तरीके से कुछ अपना प्यार जता सकें, आपको दोबारा से वो चीज़ें महसूस करा सकें जो आपके लिए वो फील करते हैं। वो चाहते हैं कि वो आपको प्लेजर दें, आपको जितना भी हर्ट हुआ है वो सारी चीज़ें इरेज करके भुला कर कुछ ऐसा एहसास कराए जिससे वो अपना प्यार प्रूव कर सकें। सपने में वो आपको ये सारी चीज़ें सेंड कर रहे हैं, मैसेज कनेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि आपको कुछ ऐसा फील हो, इंटेंसली उनसे कनेक्टेड फील हो, ताकि उनका मैसेज आपके तक पहुँचे, आप उनकी दिल की बात समझें। आइए देखते हैं कुछ स्पेशल लव मैसेजेस जिससे हमें और थोड़ी क्लैरिटी मिलेगी। Thank you, thank you cards. Okay okay okay, Thank you, thank you. Okay, हमारे पास कुछ मैसेजेस आ गए हैं। I trust you with all my life and hearts. तुम पे जितना भरोसा मैंने किया आज तक मुझे उतना भरोसा किसी पे नहीं हो पाया। वो भरोसा आया टाइम के साथ, तुम्हारा प्यार देख के, तुम्हारा प्यार करने का तरीका और तुम्हारे जज्बात और एहसास देख के। I love the way you laugh. <laughs> जब भी वो आपके पास आएँ, आपको छुएं या फिर आपके साथ कोई जोक क्रैक करे, आप दोनों एक दूसरे के बहुत करीब हों। I love the way you laugh. उनको आपकी हंसी, आपकी खिलखिलाहट आज भी याद आती है। वो जितनी भी आवाज़ें हैं उनके कानों में आज भी गूंजती है। You are able to find beauty in small things and show me how to appreciate it. कैसे छोटी छोटी चीज़ों को सराहना, उनकी अहमियत जानना, वो तुम्ही से सीखा और हमेशा छोटी छोटी चीज़ों की खूबसूरती को देखा, जाना, पहचाना, उनकी वैल्यू की। ये इतनी बड़ी बात तुमने मुझे सिखाई, ये तुमसे सीखी है। You have all passion, you have passion in all that you do. Okay, आप जो भी करते हो हमेशा पैशनेट एनर्जी के साथ करते हो, हमेशा सबके लिए तैयार रहते हो और बिल्कुल जज्बे के साथ, एनर्जी के साथ जो भी किया, चाहे प्यार हो, चाहे करियर हो, अपने आप को संभालना हो, तुमने हर चीज़ में अपने हंड्रेड परसेंट दिया। ये चीज़ आपके बारे में उन्हें बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव लगती है। देखिए, अगर आपको कोई प्यार कर रहा होगा तो वो आपकी सारी खूबियों को, सारी खामियों को पहचानेगा और उन सब के साथ एक्सेप्ट करके आपको अपनाएगा। ठीक है, प्यार वो नहीं जो आपको चेंज करने की कोशिश करे। हाँ, बुरी चीज़ें चेंज करने की ज़रूरत होती है, ये तो हम इसलिए करते हैं क्योंकि हम दूसरों की भलाई चाहते हैं। बट अगर वो आपको हर चीज़ के साथ पूरी तरह से अपनाते हैं, वही आपका सच्चा प्यार है। ये पर्सन आपसे बहुत प्यार करते हैं और इनकी एनर्जी मुझे डेफिनेटली फील हो रही है कि आने वाले टाइम में, मतलब बहुत रिसेंटली, ये आपके पास ज़रूर दौड़ के आएंगे। आशा करती हूँ रीडिंग अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक करके मुझे अप्रिशिएट करके ज़रूर जाइएगा। कमेंट सेक्शन में आपके सारे कमेंट्स मैं पढ़ती हूँ और मुझे बेसब्री से इंतज़ार रहता है। मिलेंगे आपसे एक बहुत प्यारी सी रीडिंग में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए and God bless you all.